बाल विवाह ऐसी कुप्रथा जो मासूम बच्चों के जीवन को संकुचित और दुरूह ही नहीं बनाती, बल्कि उनके जीवन को बेहद प्रताड़ित भी करती है। कुछ सालों पहले ये एक ऐसी समस्या थी जिसने लाखों बच्चों के जीवन को तबाह कर दिया। ऐसे में Ajmer के हरविलास शारदा ही ऐसे शख्स रहे जिन्होंने बाल विवाह जैसी सामाजिक कुरीति के खिलाफ शारदा एक्ट पारित कराने में अहम योगदान दिया। यही नहीं, उन्होंने इसके विरोध में आवाज बुलंद करते हुए डूबते बचपन के सपनों को नए पंख दिए। पेश है कीर्ति शेष में हमारी खास रिपोर्ट। समाज ने बाल विवाह को मानव विकास के खिलाफ बड़ी चुनौती के रूप में स्वीकार किया है। इससे बच्चे पूरी शिक्षा हासिल करने से वंचित रह जाते हैं और विवाह से उपजी जिम्मेदारियां उन्हें पनपने और जीवन के बारे में सपने देखने के अधिकार से वंचित कर देती हैं। लेकिन भारत के समाज सुधारकों में से एक हरविलास शारदा ने मासूम बच्चों के सपनों को नए पंख दिए हैं। बाल विवाह की कुरीति के खिलाफ बहुचर्चित शारदा एक्ट पारित करवाने वाले हरविलास शारदा का जन्म 3 जून 1867 को राजस्थान के Ajmer शहर में हुआ था। उनकी पत्नी पार्वती ग्रामीण परिवेश से थी, इसलिए हरविलास का Ajmer से गांव आना जाना लगा रहता था। जब उनको पता लगा कि गांव में कम उम्र में ही बच्चों की शादियां कर दी जाती हैं, हरविलास ने इस कुप्रथा के खिलाफ कुछ करने की ठान ली। तब से हरविलास ने बाल विवाह को पाप माना। 1924 में हरविलास शारदा Ajmer मारवाड़ से केंद्रीय विधानसभा के सदस्य भी निर्वाचित हुए हैं। समाज सुधार के क्षेत्र में कार्य करते हुए ज्वलंत समस्याओं पर सरकार का ध्यान दिलाया। यही नहीं, देश में होने वाले बाल विवाह की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक किया। खुद भी कई किताबों का अध्ययन करते हुए मानसिक रूप से परिपक्व उम्र के अनुसार शादी करने का प्रस्ताव तैयार किया। हरविलास ने तत्कालीन ब्रिटिश अधिकारियों से बात की, उनको भी ये प्रस्ताव रास आया। फिर केंद्रीय असेंबली में बाल विवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए शारदा बिल पेश किया। तब की ब्रिटिश सरकार ने 15 सितंबर 1929 में शारदा एक्ट को पास कर दिया, जिसके बाद ये बिल देश में 1 अप्रैल 1930 से लागू हो गया। इसमें बाल विवाह को अपराध माना और सजा के प्रावधान भी तय किए गए। सामाजिक क्षेत्र में सरकार से राय बहादुर और दीवान बहादुर की उपाधियों से नवाजे गए हरविलास शारदा ने जीवन में लेखन भी किया। उनका लिखा प्रसिद्ध ग्रंथ हिंदू सुपीरियॉरिटी सामाजिक योगदान की याद दिलाता है। इसी बीच बाल विवाह पर प्रतिबंध लगाने वाले हरविलास शारदा का 20 जनवरी 1952 को निधन हो गया। लेकिन बचपन को संजोने की जो राह बनी, उससे आज भी नौनिहालों का जीवन संवर रहा है। अब माता पिता भी बच्चों को बाल विवाह के अंधेरे में धकेलने से डरते हैं।
Bureau report, A1TV, Jaipur.